आइए अभ्यास करते हैं। सो, आज का फर्स्ट वर्ड है बारिश का मौसम। बारिश के मौसम को हम इंग्लिश में कहते हैं rainy season. Rainy season मतलब बारिश का मौसम। बारिश या बारिश होने को हम इंग्लिश में कहते हैं रेन। रेन मतलब बारिश या बारिश होना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, बारिश हो रही है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, इट्स रेनिंग। इट्स रेनिंग मतलब बारिश हो रही है। नेक्स्ट है बरसाती पानी। बरसाती पानी को हम इंग्लिश में कहते हैं रेन वाटर। रेन वाटर मतलब बरसाती पानी। नेक्स्ट है बारिश की बूंद। बारिश की बूंद को हम इंग्लिश में कहते हैं रेन ड्रॉप। रेन ड्रॉप मतलब बारिश की बूंद। नेक्स्ट है बौछार। बौछार मतलब बारिश की बौछार। बौछार को हम इंग्लिश में कहते हैं शावर। शावर मतलब बौछार। नेक्स्ट है बूंदाबांदी होना। बूंदाबांदी होने को हम इंग्लिश में कहते हैं ड्रिजल। ड्रिजल मतलब बूंदाबांदी होना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, सुबह से बूंदाबांदी हो रही है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, it has been drizzling since morning. It has been drizzling since morning. और नेक्स्ट है मूसलाधार बारिश होना। इसका मतलब होता है रेन कैट्स एंड डॉग्स। ये एक इडियम होता है, इसके लिए आप दो वर्ड और यूज़ कर सकते हैं। एक है बकेट डाउन और आप यहाँ पर पेल्ट डाउन का भी यूज़ कर सकते हैं। तीनों का मतलब होता है मूसलाधार बारिश होना। इसका ये एक एग्जाम्पल है, मूसलाधार बारिश हो रही है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, it is raining cats and dogs. या फिर आप यहाँ पर इट इज़ पेल्टिंग डाउन का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं इट इज़ बकेटिंग डाउन। तीनों का मतलब होता है मूसलाधार बारिश हो रही है। बारिश के कम हो जाने को हम इंग्लिश में कहते हैं ईज ऑफ। ईज ऑफ मतलब बारिश का कम हो जाना या धीमा हो जाना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, बारिश कम हो गई है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, the rain has eased off. The rain has eased off. Next है पानी में से चलकर जाना। पानी में से चलकर जाने को हम इंग्लिश में कहते हैं वेड थ्रू। वेड थ्रू मतलब पानी में से चलकर जाना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, मैं पानी में से चलकर गया, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, I waded through the water. I waded through the water. और नेक्स्ट है भीग जाना। भीग जाने को हम इंग्लिश में कहते हैं गेट ड्रेंच्ड। गेट ड्रेंच्ड मतलब भीग जाना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, मैं भीग गया, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, I got drenched. I got drenched. और नेक्स्ट है गरजना। गरजना को हम इंग्लिश में कहेंगे थंडर। थंडर मतलब गरजना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, बादल गरज रहे हैं, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, clouds are thundering. Clouds are thundering.
नेक्स्ट है बिजली। बिजली को हम इंग्लिश में कहते हैं लाइटनिंग। लाइटनिंग मतलब बिजली। बिजली गिरने को हम इंग्लिश में कहते हैं स्ट्राइक। स्ट्राइक मतलब बिजली गिरना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, कल रात वहाँ बिजली गिरी। तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, lightning struck there last night. Lightning struck there last night. Next है चमकना। बिजली वगैरह का चमकना। चमकने को हम इंग्लिश में कहेंगे फ्लैश। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, बिजली चमक रही है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, lightning is flashing. Lightning is flashing. Next है रुक रुक कर। रुक रुक कर बारिश होती है जैसे, तो रुक रुक कर की इंग्लिश को हम कहेंगे ऑन एंड ऑफ, मतलब रुक रुक कर। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, बारिश रुक रुक कर हो रही थी, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, it was raining on and off. It was raining on and off. Next है टपकना। टपकने को हम इंग्लिश में कहेंगे ड्रिप। ड्रिप मतलब टपकना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, छत से पानी टपक रहा है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, water is dripping from the ceiling. Water is dripping from the ceiling. और नेक्स्ट है आंधी। आंधी को हम इंग्लिश में कहते हैं स्टॉर्म। स्टॉर्म मतलब आंधी। नेक्स्ट है गरज तूफान। गरज तूफान को हम इंग्लिश में कहते हैं थंडर स्टॉर्म। थंडर स्टॉर्म मतलब गरज तूफान। और नेक्स्ट है धूल भरी आंधी। धूल भरी आंधी को हम इंग्लिश में कहते हैं डस्ट स्टॉर्म। डस्ट स्टॉर्म मतलब धूल भरी आंधी। नेक्स्ट है कीचड़। कीचड़ को इंग्लिश में कहा जाता है मड। मड मतलब कीचड़। नेक्स्ट है गड्ढा। गड्ढा को हम इंग्लिश में कहते हैं पॉट होल। पॉट होल मतलब गड्ढा। नेक्स्ट है काई। काई को हम इंग्लिश में कहते हैं मॉस। मॉस मतलब काई। नेक्स्ट है दलदल। दलदल को हम इंग्लिश में कहते हैं स्वाम्प, या फिर आप इसे बोल सकते हो मार्श। दोनों का मतलब होता है दलदल। नेक्स्ट है इंद्रधनुष। इंद्रधनुष को हम इंग्लिश में कहते हैं रेनबो। रेनबो मतलब इंद्रधनुष। नेक्स्ट है बरसाती। बरसाती जो देख रहे हैं आप, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं रेनकोट। रेनकोट मतलब बरसाती। नेक्स्ट है छाता। छाते को हम इंग्लिश में कहते हैं अम्ब्रेला। नेक्स्ट है बरसाती पोखरा। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं पडल। पडल मतलब बरसाती पोखरा। कीचड़ से भरा पोखरा। कीचड़ से भरे पोखरे को हम इंग्लिश में कहते हैं मडी पडल। मडी पडल मतलब कीचड़ से भरा पोखरा। नेक्स्ट है अल्म वर्षा। अल्म वर्षा को हम इंग्लिश में कहते हैं एसिड रेन। एसिड रेन मतलब अल्म वर्षा। नेक्स्ट है वर्षा मापी। वर्षा मापी को हम इंग्लिश में कहते हैं रेन गेज। रेन गेज मतलब वर्षा मापी। नेक्स्ट है बादल। बादल को हम इंग्लिश में कहते हैं क्लाउड। क्लाउड मतलब बादल।
नेक्स्ट है काली घटा। काली घटा को हम इंग्लिश में कहते हैं डार्क क्लाउड। डार्क क्लाउड मतलब काली घटा। नेक्स्ट है वर्षा मेघ। वर्षा मेघ को हम इंग्लिश में कहते हैं निम्बस या फिर आप इसे रेन क्लाउड भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट है तूफानी बादल। तूफानी बादल को हम इंग्लिश में कहते हैं स्टॉर्म क्लाउड। नेक्स्ट है बादल का फटना। बादल के फटने को हम इंग्लिश में कहते हैं क्लाउड बर्स्ट। क्लाउड बर्स्ट मतलब बादल का फटना। नेक्स्ट है मेघाच्छन्न। मेघाच्छन्न को हम इंग्लिश में कहते हैं ओवरकास्ट। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, आसमान बादलों से ढका हुआ है, तो इसकी इंग्लिश आप ऐसे बनाएंगे, the sky is overcast. The sky is overcast. Next है बाढ़। बाढ़ को हम इंग्लिश में कहते हैं फ्लड। नेक्स्ट है सूखा। सूखे को हम इंग्लिश में कहते हैं ड्राउट। ड्राउट मतलब सूखा। नेक्स्ट है सौंधी खुशबू। सौंधी खुशबू को हम इंग्लिश में कहते हैं पेट्रिको। पेट्रिको मतलब सौंधी खुशबू। और ओलों के साथ होने वाली वर्षा को हम इंग्लिश में कहते हैं स्लीट। स्लीट मतलब ओलों के साथ होने वाली वर्षा। नेक्स्ट है ओले। ओले को हम इंग्लिश में कहते हैं हेल स्टोन्स। हेल स्टोन्स मतलब ओले। नेक्स्ट है ओले गिरना। ओले गिरना को हम इंग्लिश में कहते हैं हेल। हेल मतलब ओले गिरना। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, ओले गिर रहे हैं, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, it is hailing. It is hailing. Next है ओला आंधी। ओला आंधी को हम इंग्लिश में कहते हैं हेल स्टॉर्म। हेल स्टॉर्म मतलब ओला आंधी। नेक्स्ट है कुहासा। कुहासा को हम इंग्लिश में कहते हैं मिस्ट। मिस्ट मतलब कुहासा। नेक्स्ट है ओस। ओस को हम इंग्लिश में कहते हैं ड्यू। नेक्स्ट है चिपकने वाली मिट्टी। चिपकने वाली मिट्टी को हम इंग्लिश में कहते हैं क्ले। नेक्स्ट है फिसलन। फिसलन को हम इंग्लिश में कहते हैं स्लिपरी। स्लिपरी मतलब फिसलन। नेक्स्ट है फिसलना। फिसलने को हम इंग्लिश में कहते हैं स्लिप। नेक्स्ट है ठंडी हवा। ठंडी हवा को हम इंग्लिश में कहते हैं कोल्ड विंड। कोल्ड विंड मतलब ठंडी हवा। नेक्स्ट है हवा चलना। हवा चलने को हम इंग्लिश में कहते हैं ब्लो। जैसे इसका ये एक एग्जाम्पल है, ठंडी हवा चल रही है, तो आप इसकी इंग्लिश ऐसे बनाएंगे, cold wind is blowing. Cold wind is blowing. Next है जल भराव। जल भराव को हम इंग्लिश में कहते हैं वाटर लॉक्ड। वाटर लॉक्ड मतलब जल भराव। नेक्स्ट है सीलन। सीलन को हम इंग्लिश में कहते हैं damp. So that's it today's video. हमें कमेंट सेक्शन में इन दोनों के आंसर लिखकर बताइए और ये वीडियो आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Please like, subscribe and share.